चलिए अब हम आ गए यहाँ पे, अब हम आ गए Standard Costing पे। Standard Costing में थोड़ा सा revision करा देता हूं, ज्यादा देर का नहीं है revision Standard Costing का, ठीक है। अब सुनिएगा, हमने समझा था, हमने एक चीज समझी थी Standard Costing में, ये बहुत जरूरी है revision इस पॉइंट ऑफ टाइम पे। हमने ये समझा था, एक होता है ओरिजिनल बजट, एक होता है एक्चुअल। प्लीज इस revision पे सबसे ज्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। This will help you understand remaining, remaining Standard Costing. आपने कहा कि ठीक है, एक होता है ओरिजिनल बजट, एक होता है एक्चुअल। तो आपने सबसे, सबसे पहले समझा था कि ओरिजिनल बजट के प्रॉफिट पे और एक्चुअल प्रॉफिट में क्या डिफरेंस आ रहा है। जो डिफरेंस आ रहा है उसको आप क्या बोलते थे, आप कहते थे ऑपरेटिंग प्रॉफिट वेरिएंस। उसको आप क्या बोलते थे, आप बोलते थे ऑपरेटिंग प्रॉफिट वेरिएंस। हम्म, आपने कहा इसके रीजन क्या होते थे, आपने रीजन भी आपको अच्छे से आते हैं। आपने कहा थ्री रीजंस थे। फर्स्ट था sales margin volume variance, second था सेल्स प्राइस वेरिएंस या सेल्स मार्जिन प्राइस वेरिएंस, और थर्ड था आपने कहा कॉस्ट वेरिएंस। वो कैसे देखते थे, आपने कहा कि सर सबसे पहले हम सोचते थे बजट क्या है, बजट हमें पता है, उसके बेस पे पहले हम स्टैंडर्ड निकालते थे। स्टैंडर्ड क्या होता है, पर यूनिट पर आवर वगैरह को स्टैंडर्ड कहते हैं। उसके बेस पे हम देखते थे, देखो एक्चुअल, एक्चुअल में आउटपुट कुछ और प्रोड्यूस हुआ है और बजटेड आउटपुट वगैरह कुछ और है, तो हम बीच में एक कॉलम और बनाते थे, what we use to do, flexible budget या रिवाइज बजट वेरिएंस हम बना के देखते थे, ठीक है। फ्लेक्सिबल बजट या रिवाइज बजट वेरिएंस, बजट वेरिएंस नहीं, फ्लेक्सिबल या रिवाइज बजट बनाते थे। आपने कहा ये क्यों बनाते थे, देखिए 11,000 यूनिट्स पे अगर हमने ये बनाया, अगर हमने ये 11,000 यूनिट्स पे बनाया तो अब हमें समझ में आ रहा है, जैसे बजट था 10,000 लेकिन एक्चुअल में हमने सेल किए रिड्यूस करके 11,000, तो आपने कहा कितना रेवेन्यू होना चाहिए था, कितनी कॉस्ट होनी चाहिए थी, मतलब standard cost for actual output, कितना प्रॉफिट होना चाहिए था, मतलब standard profit for actual output. तो आपको ये समझ में आ रहा है कि कितना हमारा क्या-क्या होना चाहिए था और एक्चुअल में कितना हुआ। तो आपको दिख रहा है कि सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस क्या है कि आपने क्या बजट किया था और अगर जो आपने एक्चुअल वॉल्यूम बनाया है उसके हिसाब से आप बजट बनाते तो आपका क्या प्रॉफिटेबिलिटी वगैरह आती, यही है। आपने कहा कि ठीक है, इन दोनों के डिफरेंस को हम क्या लेके चलेंगे, इन दोनों के डिफरेंस को आप लेके चलते हैं। आपने कहा कि sir sales margin volume variance, sales margin volume variance. आपने कहा ठीक है सर, इन दोनों के डिफरेंस को हम सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस लेते हैं। फिर हमने कहा था ये सोचिए कि आपने सेकंड ऑप्शन क्या था कि कितना आपका, कितना आपका।
रेवेन्यू, कितना आपका रेवेन्यू एक्चुअल में आया है और फ्लेक्सिबल बजट के हिसाब से आपका कितना रेवेन्यू आना चाहिए था। तो आपने कहा कि सर इन दोनों के डिफरेंस को हम लेके चलते हैं, कितना रेवेन्यू आया है और कितना रेवेन्यू आना चाहिए था, इन दोनों के डिफरेंस को हम <clears throat> लेके चलते हैं। क्या आपने कहा कि सर इन दोनों के डिफरेंस को हम लेके चलते हैं, सेल्स प्राइस वेरिएंस या sales margin price variance. Third हम देखते थे जैसे nine lakh thirty five thousand यहाँ पे कॉस्ट है, आप कहते हैं कि यार nine lakh thirty five thousand क्या है, हमारी कितनी कॉस्ट लगनी चाहिए थी और एक्चुअल में कितनी कॉस्ट लगी, दिस इज कॉस्ट वेरिएंस। ये बड़ा जरूरी है तीनों चीज याद रखना और पता होना, मतलब it is most essential thing in this particular chapter. ये पूरा हमारे को ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग स्टेटमेंट मतलब रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट बनाने तक बहुत हेल्प आएगा, बल्कि लास्ट क्लास तक मैं आपको बता रहा हूं आपको यूज में आएगा। ठीक है, अब आपने कहा सर ये बिल्कुल क्लियर है मेरे को अच्छे से, मैंने आपको बताया था, देखिए यही चीज हमने यहाँ पे भी निकाल के दिखाई थी और एक चीज और हमने सीखी थी, हमने समझा था कि देखिए कई बार क्या होता है, कई बार हमें एक्चुअल मार्जिन पूछ लिया जाता है। अच्छा, एक्चुअल मार्जिन और एक्चुअल प्रॉफिट में क्या डिफरेंस होता था, कोई बता सकता है मेरे को? What was the difference between actual margin and actual profit? बताइए क्या डिफरेंस होता था, बोलिए। बहुत बढ़िया, आप गलत हैं। <laughs> एक्चुअल मार्जिन में हम लोग स्टैंडर्ड कॉस्ट माइनस करते थे, लेकिन एक्चुअल प्रॉफिट में आप एक्चुअल कॉस्ट माइनस करते थे। याद करिए रफ में शुरुआत में लिखवाया था ना, वही है, हम स्टैंडर्ड कॉस्ट माइनस कर रहे हैं। और अगर हम मार्जिनल कॉस्टिंग फॉलो कर रहे हैं तो standard variable cost, absorption costing follow कर रहे हैं तो स्टैंडर्ड कॉस्ट। तो आपने कहा अच्छा, तो स्टैंडर्ड मार्जिन, एक्चुअल मार्जिन में स्टैंडर्ड कॉस्ट, क्योंकि हम देखिए क्या कर रहे होते थे, एक्चुअल मार्जिन मतलब सेल्स वेरिएंसेस तक के मार्जिन को लेके चल रहे हैं, एक्चुअल मार्जिन मतलब सेल्स वेरिएंसेस तक के मार्जिन को लेके चल रहे हैं, उसको आप एक्चुअल मार्जिन बोल रहे हैं। आपने कहा ठीक है सर, आप अभी कॉस्ट के वेरिएंसेस को नहीं लेके चल रहे, तो आपकी कॉस्ट अभी भी स्टैंडर्ड कॉस्ट ही है। ठीक है, आपने कहा कि ठीक है सर, ये बेसिकली हमारे पास क्या होता था, बजटेड प्रॉफिट, हमारे पास दिख रहा है बजटेड प्रॉफिट, मतलब जो ओरिजिनल बजट का प्रॉफिट है, इसको हम बोलते थे स्टैंडर्ड प्रॉफिट, मतलब जो फ्लेक्सिबल बजट का है, इसको बोलते थे एक्चुअल मार्जिन। इसे आप कहते थे ये बेसिकली स्टैंडर्ड कॉस्ट माइनस कर रहे हैं एक्चुअल रेवेन्यू में से, और यहां पे आप कहते थे कि आपने एक्चुअल कॉस्ट माइनस की एक्चुअल रेवेन्यू में से। ठीक है, आपने कहा ठीक है सर, आसान था, आपने कहा बिल्कुल। अब हम लोग इसी के बेस पे हम लोग वेरिएंसेस लेके चल रहे थे। मैंने आपको सिखाया था दोस्तों, वेरिएंसेस के अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट है, टू टू टाइप्स के वेरिएंसेस होते हैं सेल्स वेरिएंसेस। फर्स्ट वेरिएंस होता है इफेक्ट ऑन प्रॉफिट या based on profit, and second होता है इफेक्ट ऑन टर्नओवर। अब दोनों में क्या डिफरेंस होता है? इफेक्ट ऑन प्रॉफिट जो होता है, इफेक्ट ऑन प्रॉफिट जो होता है वो आप किसके लिए निकाल रहे होते हैं? याद करिए आप किसके लिए निकाल रहे हैं इफेक्ट ऑन प्रॉफिट? आप इफेक्ट ऑन प्रॉफिट निकाल रहे हैं आपकी, आपकी ऑपरेटिंग प्रॉफिट को मैच आउट करने के लिए कि क्यों डिफरेंस आ रहा है। जबकि इफेक्ट ऑन टर्नओवर निकाल रहे हैं इसलिए कि आपको ये समझ में आ सके कि आपकी सेल्स टीम किस तरीके से परफॉर्म कर रही है, सेल्स डिपार्टमेंट किस तरीके से परफॉर्म करना है। ठीक है, आपने कहा ये तो बात क्लियर है सर, इफेक्ट ऑन प्रॉफिट और इफेक्ट ऑन टर्नओवर हमें समझ में आ गया। अब आपने कहा कि सर इसके बाद तो इसके अंदर फॉर्मूलाज हमने बनाए थे, फॉर्मूलाज मैं नहीं बता रहा कैसे बनाए थे, आपको याद होगा। ये आपके सेल्स के वेरिएंसेस थे, इफेक्ट ऑन टर्नओवर और इफेक्ट ऑन प्रॉफिट। इसमें हमने देखा था दोस्तों, सबसे पहले तो जैसे इफेक्ट ऑन प्रॉफिट कर रहा हूं, वैल्यू वेरिएंस। वैल्यू वेरिएंस में हम क्या करते थे, स्टैंडर्ड मतलब कॉस्ट के वेरिएंसेस हटा के हम सारे वेरिएंस ले लेते थे। मतलब आप जब एक्चुअल मार्जिन निकाल रहे हैं वहां पे आप क्या लेके चल रहे हैं, ध्यान दीजिए, मैंने क्वेश्चन भी कराया था और कई बार बोला यही गलती होती है स्टूडेंट से। इसमें सब्ट्रैक्ट क्या कर रहे हैं आप, इसमें आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं स्टैंडर्ड कॉस्ट को। ध्यान देने वाली बात क्या है, यहाँ पे आप क्या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं स्टैंडर्ड कॉस्ट को।
हम्म, अच्छा, वेरिएंसेस इसके टू पार्ट्स में होते थे, पहला वॉल्यूम, सेकंड प्राइस। वॉल्यूम क्या होता था आपको भी याद होगा, हमने कई बार फॉर्मूला भी किया, actual volume minus budgeted volume into standard margin. इसके अंदर हम सिर्फ ये देख रहे थे तो वॉल्यूम का इफेक्ट क्या है, प्राइस के इफेक्ट को नहीं लेके चल रहे होते थे। दूसरा आते थे हम सेल्स प्राइस वेरिएंस। अब आप कहते थे कि सर इसमें क्या करते थे, इसमें हम करते थे बहुत सिंपल है, आप कहते थे actual selling price minus standard selling price into into what, आपने कहा कि सर एक्चुअल वॉल्यूम। इसमें हम देखते थे जितना एक्चुअल वॉल्यूम है, जितनी एक्चुअल सेल है उस पर कितना आपका वेरिएंस आ रहा है, ठीक है। आपने कहा ठीक है सर। वॉल्यूम वेरिएंस के अंदर, वॉल्यूम वेरिएंस के अंदर सब पार्ट्स होते थे। सब पार्ट्स कैसे होते थे आपको पता है। वॉल्यूम वेरिएंस में सबसे पहले हम निकाल देते थे क्वांटिटी वेरिएंस। हम ये सोचते थे कि आखिरकार कितनी क्वांटिटी हमने सोची थी सेल होने की, टोटल क्वांटिटी। टोटल क्वांटिटी मतलब total of volume is known as quantity, और कितनी एक्चुअल में क्वांटिटी हमने सेल की। अब आपने कहा कि सर अगर ज्यादा हुई या कम, उस हिसाब से हमारी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़नी चाहिए, क्योंकि आप सोच रहे हैं कि आपने तो four lakh seventy thousand rupees earn करने चाहिए थे फिफ्टीन थाउजेंड पे। आपने कहा कि सर हमने, हमने कहा अगर फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड मतलब सिक्स हंड्रेड एक्स्ट्रा बनाए तो कितना हमारा एक्स्ट्रा प्रॉफिटेबिलिटी होनी चाहिए। इसी को हम कई तरीके से करते थे। एक और तरीके से करते थे, हम कहते थे इंडिविजुअली ले लीजिए। इंडिविजुअली कैसे, आप कहते थे वॉल्यूम जो है ना, उस टोटल वॉल्यूम मतलब टोटल वॉल्यूम मतलब क्वांटिटी को आप किस रेशियो में ले लीजिए, स्टैंडर्ड मिक्सचर के रेशियो में ले लीजिए। उसको आप किस रेशियो में ले लीजिए, स्टैंडर्ड मिक्सचर के रेशियो में ले लीजिए। और जब आप उसको स्टैंडर्ड मिक्सचर के रेशियो में ले लेंगे ना, तो आपको फायदा पता है क्या होगा, उसको आपको फायदा ये रहेगा, आप ये देखेंगे कि जितना मैंने बजट किया था और जो आज की डेट में है उसको जब कंपेयर करते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि जो हमने ज़्यादा बेचा है उसी रेशियो में, तो उसमें किस किस की कितनी ज़्यादा बेचनी चाहिए थी क्वांटिटी और उस पर कितना कितना मार्जिन होना चाहिए था। तो आप कहेंगे मेरा इतना प्रॉफिट एक्स्ट्रा होना चाहिए था, कम आया बेसिकली। आपने कहा ठीक बात है सब। अब वो क्यों कम आया उसको समझने के लिए हम मिक्स वेरिएंस देखते हैं। मिक्स वेरिएंस ये समझाता है कि आखिरकार जो हमने एक्चुअल में जितनी भी क्वांटिटी सेल की है वो किस रेशियो में सेल करनी चाहिए थी और किस रेशियो में हमने सेल कर दी। वो तो ये सीधी सीधी बात समझाता है कि किस रेशियो में सेल करनी चाहिए थी और किस रेशियो में सेल कर दी। इसको फर्दर सब पार्ट में लेके जाते हैं। आपने कहा इसको भी फर्दर, मैंने कहा हाँ, हम उसको प्लानिंग एंड ऑपरेटिंग वेरिएंस भी बोल देते हैं। सही वर्ड उसका मार्केट साइज और मार्केट शेयर वेरिएंस है। मार्केट साइज वेरिएंस क्या कह रहा है, इसको हम लिंक कर रहे होते हैं इंडस्ट्री से।
हम इसको लिंक कर रहे होते हैं इंडस्ट्री से कि देखिए मान लीजिए जैसे हमने सोचा था टेन थाउजेंड यूनिट्स हम सेल करेंगे, हमने सेल किए लेटर से fifteen thousand units, five thousand extra है, लेकिन क्यों है? आपने कहा सर इंडस्ट्री ही बढ़ गई, जब इंडस्ट्री ग्रो कर गई, मान के चलिए यहाँ पे इंडस्ट्री जैसे रिसीड कर गई, रिसेशन आ गया था, स्लम्प आ गया था, तो आपकी सेल भी, जैसे यहाँ पे आपका बजटेड शेयर टेन परसेंट था, तो अगर इंडस्ट्री में सेल फोर्टी थाउजेंड रिड्यूस हुई है तो आपका भी फोर थाउजेंड सेल्स कम होनी चाहिए, तो आप उसको क्या देते हैं, मार्केट साइज वेरिएंस या प्लानिंग वेरिएंस। आपने कहा कि इससे सेकंड क्या होता था, आपने कहा कि सर अब मान के चलिए जैसे सिक्सटी थाउजेंड ही सेल किए, इंडस्ट्री, इंडस्ट्री में सिक्सटी थाउजेंड की सेल हुई, लेकिन आपका शेयर जो रहा मार्केट शेयर, मार्केटिंग टीम के एफर्ट्स की वजह से या फिर आप कहोगे आपकी टेक्नोलॉजी की वजह से, वो ट्वेंटी फाइव परसेंट रहा रादर देन फिफ्टीन, टेन परसेंट, मतलब फिफ्टीन परसेंट ग्रोथ हुई। तो आपने कहा फिफ्टीन परसेंट मैंने एक्स्ट्रा किए सिक्सटी थाउजेंड पे, तो आप कहेंगे मतलब नाइन थाउजेंड एक्स्ट्रा मोबाइल सेल किए, तो आप कहेंगे उसको कहते हैं हम मार्केट, मार्केट शेयर वेरिएंस। उसको हम क्या बोलते हैं, मार्केट शेयर वेरिएंस। ये टिपिकली टोटल पे निकाला जाता है, लेकिन कई बार सिचुएशन आए तो इंडिविजुअली भी निकाल सकते हैं प्रोडक्ट वाइज। टिपिकली ये टोटल पे निकाला जाता है, ठीक है। ये किसका सब पार्ट होता है, ये क्वांटिटी वेरिएंस का होता है। बहुत ही रेयर ऑफ रेयरेस्ट सिचुएशन में इसको आप, आप इंडिविजुअल प्रोडक्ट वाइज निकालते हैं। खैर छोड़ो उस बात को। आपने कहा कि ठीक है सर, अब क्या है, अब आपने कहा कि सर एक और होता है इफेक्ट ऑन प्रॉफिट के साथ साथ इफेक्ट ऑन टर्नओवर। उसमें हम क्या करते हैं, सेल्स डिपार्टमेंट की कैपेबिलिटी के, की वर्किंग्स को, परफॉर्मेंस को एनालाइज कर रहे होते हैं। तो हम यहाँ पे जितने भी फॉर्मूलाज हैं ना, उसमें हर जगह जितने भी फॉर्मूलाज हैं उसमें हर जगह जहाँ जहाँ सेलिंग प्राइस है, जहाँ जहाँ सेल्स स्टैंडर्ड मार्जिन है, उसको आप ले लेते हैं स्टैंडर्ड सेलिंग प्राइस, और जहाँ जहाँ एक्चुअल मार्जिन है उसको ले लेते हैं actual selling price. Otherwise formula same, meaning same, सब कुछ सेम। फिर हमने सीखा था एक, एक अप्रोच होती है मार्जिनल अप्रोच, एक होती है एब्जॉर्प्शन अप्रोच। अगर मार्जिनल अप्रोच लेके चल रहे होते हैं तो जहां जैसे इफेक्ट ऑन प्रॉफिट है, तो आप जैसे जहां स्टैंडर्ड प्रॉफिट लेके चल रहे हैं वहां स्टैंडर्ड कंट्रीब्यूशन ले लेंगे, और जहां एक्चुअल प्रॉफिट एक्चुअल मार्जिन लेके चल रहे हैं वहां एक्चुअल कंट्रीब्यूशन मार्जिन ले लेंगे। और यहाँ पे एक्चुअल कंट्रीब्यूशन मार्जिन का मीनिंग होगा actual selling price minus standard variable cost per unit, ठीक है, actual selling price minus standard. अब आपने कहा क्यों स्टैंडर्ड कॉस्ट, क्योंकि हम जब सेल्स के वेरिएंसेस निकाल रहे हैं हम कॉस्ट के वेरिएंसेस को उसमें क्लब नहीं करना चाह रहे, हम कॉस्ट के वेरिएंसेस सेपरेटली निकालेंगे। इसलिए जब भी सेल्स के वेरिएंसेस निकाल रहे हैं, चाहे आप एब्जॉर्प्शन अप्रोच में एक्चुअल मार्जिन निकाल रहे हैं या मार्जिनल अप्रोच में एक्चुअल कंट्रीब्यूशन मार्जिन निकाल रहे हैं, आप standard cost, standard variable cost ही माइनस करेंगे, आप एक्चुअल कॉस्ट सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। उसके बाद हम आ गए थे कॉस्ट के वेरिएंसेस पे।
जब हम कॉस्ट के वेरिएंसेस पे आए तो मैंने आपको समझाया था, पहला मटेरियल डायरेक्ट डायरेक्ट कॉस्ट है। डायरेक्ट कॉस्ट में आपने क्या लिया था, मटेरियल कॉस्ट वगैरह लिया था। आपने कहा हाँ सर डायरेक्ट कॉस्ट थी सबसे पहली, फर्स्ट थी हमारी कौन सी, डायरेक्ट कॉस्ट। आपने कहा ठीक है सर डायरेक्ट कॉस्ट थी, मैंने कहा देखिए डायरेक्ट कॉस्ट थी, उसमें आपने मटेरियल वगैरह लिया था। सबके इंटरप्रिटेशन जरूर याद रखिएगा, सबके इंटरप्रिटेशन जरूर याद रखिएगा, नहीं तो बाद में मत कहना सर बहुत दुखी हो गए, क्यों इंटरप्रिटेशन याद नहीं थे, पेपर में आ गए, रोते रहोगे बाद में। ठीक है, इंटरप्रिटेशन सबको जरूर याद रखने। हाँ इंटरप्रिटेशन सही कह रहे हैं दिव्यम, सेवन मार्क्स का नवंबर ट्वेंटी में लास्ट क्वेश्चन था आई बिलीव, चेक करिएगा। थ्री मार्क्स के फॉर्मूला कैलकुलेशन और सेवन मार्क्स का इंटरप्रिटेशन। और क्वेश्चन दिखाऊं कौन सा था, एक मिनट क्वेश्चन भी दिखा देता हूं ताकि आपको पता रहे कि कैसे आते हैं। देख लेना, तुम्हें मालूम तो है कौन से क्वेश्चन की बात कर रहा हूं। ठीक है, आपके लेटर अटेम्प्ट्स, कोई से भी अटेम्प्ट, मैं ये नहीं कह रहा कि इस अटेम्प्ट में इतने मार्क्स का, नहीं तो आप उसको गलत फहमी में ले जाओगे। मैं अपने वर्ड्स भी वापस लेता हूँ कि नवंबर में इतने मार्क्स का, क्या पता आगे ऐसा ना हो, मैं क्लियर बोल रहा हूँ। लेकिन इंटरप्रिटेशन <laughs> याद रखनी बड़ी ज़रूरी है, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि कौन सा वेरिएंस निकाल क्यों रहे हैं भाई, निकाल क्यों रहे हो ये नहीं मालूम तो पेपर गया हाथ से, और फिर सिर्फ आंसू के सिवाय आपके पास कुछ नहीं बचता। फिर आंसुओं के सिवाय you do not have anything else. और मैं उसमें कुछ हेल्प कर नहीं सकता, फिर आप कहो कुछ भी, मेरा क्या, मेरी क्या गलती, मैंने तो पूरा कराया, मैं तो इंटरप्रिटेशन भी कराया, न्यूमेरिकल भी कराया। बताओ। कॉस्ट वेरिएंस पे आइए। कॉस्ट वेरिएंस में क्या होता है आप भी जानते हैं, हम अच्छे से समझते हैं कि यार देखिए कॉस्ट वेरिएंस जो हम लेके चल रहे होते हैं वो कैसे होता है आपको भी पता है। कॉस्ट वेरिएंस सीधे सीधे है standard cost for actual output, जैसे यहाँ पे नाइन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड था, माइनस एक्चुअल कॉस्ट, हर जगह, चाहे वो मटेरियल हो, लेबर हो, ओवरहेड्स हो, कुछ भी। तो आपने कहा अच्छा, अब इसके अंदर अगर हम ऐसे लेके चल रहे होते हैं तो हमारी कॉस्ट वेरिएंस बेसिकली मटेरियल की अगर बात करें टू पार्ट्स में डिवाइड होती है, material usage variance and material rate variance. Usage variance देखता है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में किस तरीके से आपने कितनी क्वांटिटी लगानी चाहिए थी, कितनी क्वांटिटी लगा दी, स्टैंडर्ड रेट से मल्टीप्लाई करते हैं।
मतलब उसी एक्चुअल आउटपुट को बनाने के लिए कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए थी। और प्राइस या रेट वेरिएंस कहता है किस रेट पे, किस रेट पे आपको आ, आपका मटेरियल आना चाहिए था, किस रेट पे आप लेके आए इनटू एक्चुअल क्वांटिटी। अब यहाँ पे अगर सिंगल प्लान लेके चल रहे हैं तो आप एक्चुअल क्वांटिटी परचेज लेंगे। अगर पार्शियल प्लान ले रहे हैं मतलब आपके बुक्स टाइमली नहीं प्रोड्यूस हो रहे हैं, टाइमली आप इमीडिएटली वेरिएंस नहीं निकाल पा रहे, ईयर एंड पे ही निकाल पा रहे हैं, तो आप उस केस में आपने, हाँ एग्स वाला एग्जाम्पल बिल्कुल सही है, आप एग्स वाला एग्जाम्पल टू रुपी टू रुपी फिफ्टी पैसा, आपने कहा अगर हमारी टाइमली प्रिपेयर हो रही है तो क्वांटिटी परचेज ले लेंगे और टाइमली प्रिपेयर नहीं हो रही तो क्वांटिटी यूज लेंगे। ठीक है, तो बेटर रहता है अपने आप को सेफ साइड करने के लिए। मैं तो हमेशा हमेशा स्टूडेंट्स को ये समझाता हूँ, दो तरीके से वेरिएंस निकाला है मटेरियल के price variance, material purchase price variance दिखा दीजिए क्वांटिटी परचेज पे, और मटेरियल प्राइस वेरिएंस दिखा दीजिए क्वांटिटी यूज पे, आपकी दिक्कत खत्म, झगड़ा ही खत्म यार, झगड़ा ही खत्म है ना। और कॉस्ट वेरिएंस निकाल लीजिए क्वांटिटी यूज पे, मतलब आपका झगड़ा खत्म। इंटरनेशनली कॉस्ट वेरिएंस निकलता है क्वांटिटी परचेज पे, लेकिन आप निकाल दीजिए क्वांटिटी यूज पे। अच्छा, क्वांटिटी जो कंज्यूम, जो क्वांटिटी वेरिएंस आया है या यूसेज वेरिएंस है, उसको टू पार्ट्स में सब, सब पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। आपने कहा कौन कौन से, मैंने कहा देखिए उसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। एक होता है यील्ड या सब यूसेज वेरिएंस, एंड सेकंड है, सेकंड क्या है, आपने कहा कि सर सेकंड जो होता है यील्ड के साथ कौन सा होता है, मिक्स वेरिएंस। ठीक है, तो आपने कहा यील्ड एंड मिक्स। आपने कहा बहुत आसान है सर, मैंने कहा देखिए कैसे है बताता हूँ, एक मिनट रुकिएगा, एक्चुअली पेजेस ज़्यादा हो गए हैं तो स्लो हो गया है वन नोट। देखिए हमने समझा था there are three ways of calculating yield variance. आने तीनों चाहिए, आने तीनों चाहिए, कहां क्या पता कौन सा इंटरप्रिटेशन दे दे वेरिएंस निकाल के, फिर क्या करोगे, आने इसीलिए आपको ऑल थ्री चाहिए। तो फर्स्ट वे क्या था, आउटपुट बेस था। इसमें हम क्या करते थे आउटपुट बेस में, एक मिनट, आउटपुट बेस वाला वेरिएंस जो था इसमें आप क्या करते थे, आप कहते थे कि सर आपने 90 केजी एक्चुअल आउटपुट प्रोड्यूस किया, लेकिन आपका जो 10% नॉर्मल लॉस था उसके हिसाब से आपका कितना आउटपुट प्रोड्यूस होना चाहिए था, उसके हिसाब से बताओ। तो मैंने कहा 120 के ऊपर 10% के हिसाब से 108 प्रोड्यूस होना चाहिए था। आपने प्रोड्यूस किया है 90, आपने प्रोड्यूस किया है 90, होना कितना चाहिए था? आपने कहा कि सर मेरा होना चाहिए था 108, तो मतलब आपने कितना कम प्रोड्यूस किया, 18 केजी आउटपुट। अब आपको पता है, आपको पता है कि 270 कॉस्ट लगती है 90 KG standard cost for actual output 270 है फॉर एक्चुअल आउटपुट 90, मतलब स्टैंडर्ड कॉस्ट पर, पर यूनिट ऑफ आउटपुट जो है वो 3 है। तो आपने कहा अगर 18 केजी आउटपुट बर्बाद हो गया तो मैंने कितना वेस्ट कर दिया, 54 रुपीज का लॉस हो गया। इसी चीज को आप दूसरी तरीके से देखते थे इनपुट बेस पे। आप कहते थे सर उसी 90 केजी आउटपुट को बनाने के लिए आपके कितने केजी इनपुट लगना चाहिए था? मैंने कहा 100 केजी लगना चाहिए था 10% के हिसाब से, लेकिन लग गया था आपका 25% एबनॉर्मल लॉस के हिसाब से, लॉस एबनॉर्मल लॉस की वजह से 25 रह गया लॉस परसेंटेज। तो आपने कहा 120 केजी लग गया, मतलब 20 केजी इनपुट ज़्यादा लग गया। बेसिकली हम इनपुट बेस ज़्यादा प्रेफर कर रहे होते थे क्योंकि आउटपुट कई बार सेम उसमें नहीं होता था, जैसे केजी केजी में नहीं होता था, कई बार टिन में होता था, कई बार किसी और मेजर में होता था, इसलिए हम इनपुट बेस ज़्यादा फॉलो कर रहे होते थे। हम्म, अब आपने कहा 20 केजी ज़्यादा लगा, अच्छा 270 रुपीज लग रही थी कॉस्ट, किस पे, 100 केजी पे, 270 रुपीज 100 केजी पे, मतलब अगर आपकी 1 केजी पे सोचूं 2.7, मेरे कितने ज़्यादा लगे थे 20 केजी, तो आपने कहा 54 रुपीज का, रुपीज का मैंने लॉस कर दिया। इसी को हम एक और तरीके से देखते थे, हमें मालूम है क्वांटिटी वेरिएंस क्या है, आपने कहा दिस माइनस दिस, तो इसको टू पार्ट्स में हम डिवाइड कर लेते थे। आपने कहा फर्स्ट होता था, फर्स्ट क्या होता था, आपने कहा कि sir standard quantity minus actual quantity use in standard quantity, इसको कह देते थे यील्ड वेरिएंस। और सेकंड क्या करते थे आप, actual quantity used in minus, minus actual quantity, इसको आप बोल देते थे क्या, आपने कहा कि सर इसको हम बोल देते थे मिक्स वेरिएंस। मिक्स वेरिएंस मतलब कितनी आपकी क्वांटिटी, अगर हम यही 120 केजी हमने सोचा था बजट के टाइम पे स्टैंडर्ड वगैरह होता तो कितनी कितनी क्वांटिटी लगनी चाहिए थी और कितनी लग गई, मिक्सचर में क्या गड़बड़ा। तो आपने कहा अच्छा ये होता है, मैंने कहा हाँ। तो आप डिफरेंस ले लेते हैं कि standard cost, standard quantity minus actual quantity in, in standard mix into standard rate, तो इसको क्या देते हैं यील्ड या सब, सब यूसेज वेरिएंस, अदरवाइज आप बोल देते हैं मिक्स वेरिएंस। ठीक है, तो आपका ये हमारे वेरिएंसेस थे। इसके बाद हम आए थे लेबर पे।
इसके बाद हम आ गए थे लेबर पे। अच्छा, मैंने आपको कई फॉर्मूलाज निकालने सिखाए थे लेबर पे आने से पहले। मैंने आपको कहा था किसी भी चीज़ का आपको अगर फॉर्मूला निकालना हो, standard hour, standard cost for actual output, तो आप कैसे करते हैं? Budgeted over budgeted into actual कर देते हैं, budgeted over budgeted into actual कर देते हैं। फिर जो कॉस्ट चाहिए, जो भी चाहिए वो यहाँ लिख देते हैं, और आउटपुट के बदले में चाहिए, जिसके अगेंस्ट चाहिए तो वो आप यहाँ पे और यहाँ पे लिख देते हैं। आपके पास ऑटोमेटिकली फॉर्मूला बन के रेडी हो जाता है। ठीक है, आपके पास ऑटोमेटिकली फॉर्मूला बन के रेडी हो जाता है। आपने कहा कि सर इसके अंदर एक बात और याद रखना, आपको इसके अंदर ये बात याद रखनी होती है क्या कि हमारा मटेरियल जो है ना, वो तो मटेरियल जो है वो तो नेक्स्ट ईयर कैरी फॉरवर्ड हो जाता है, लेबर नहीं हो पाती है। तो लेबर जो होती है, मटेरियल पे तो आपने कॉस्ट वेरिएंस किस पे निकाल दिया था, क्वांटिटी यूज पे। लेबर पे आप क्या करते हैं, आप ये फॉर्मूला निकालते हैं, क्वांटिटी यूज वगैरह नहीं है यहाँ पे, तो लेबर की जो भी कॉस्ट इनकर हुई है वो लेके चलनी होती है। मटेरियल में तो हमने झगड़ा खत्म किया था ना, मैंने आपको बताया था इंटरनेशनली हम क्वांटिटी परचेज पे निकालते हैं और हमारे यहाँ क्वांटिटी यूज पे निकाल के कॉस्ट वेरिएंस कराते हैं। लेकिन हम लेबर में तो क्वांटिटी, क्वांटिटी होती ही नहीं, क्योंकि कैरी फॉरवर्ड कुछ हो ही नहीं सकता, क्वांटिटी वगैरह कुछ है नहीं, तो जो भी लेबर कॉस्ट इनकर हो रही है उसके ऊपर निकालते हैं। इसके अंदर हम लोग जैसे वहां पे लेबर मटेरियल में यूसेज वेरिएंस और एक्सपेंस वेरिएंस था, प्राइस वेरिएंस था, यहाँ पे एफिशिएंसी बोल देते हैं यूसेज को, और रेट या एक्सपेंस वेरिएंस बोल देते हैं। ठीक है, तो आपने कहा ठीक है। एक और निकल आता है बीच में idle time variance. Idle time variance क्या समझाता है आपको? बताता है कि कितना आपका एबनॉर्मल आइडल टाइम है। आपने कहा कितना एबनॉर्मल, नॉर्मल आइडल टाइम नहीं, एबनॉर्मल आइडल टाइम कितना है। मशीन खराब थी, आपने कहा मटेरियल नहीं आया, इस वजह से क्या आपका टाइम वेस्ट हुआ, उसको कहते हैं। लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस को सब पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, सब एफिशिएंसी वेरिएंस और गैंग कंपोजिशन वेरिएंस। हम प्रेफर करते हैं मिक्स वेरिएंस और यील्ड वेरिएंस नहीं बोलते इसको। और लेबर के केस में हम आउटपुट बेस पे, आउटपुट बेस पे नहीं निकालते मिक्स यील्ड वेरिएंस को, मतलब सब एफिशिएंसी वेरिएंस को। ठीक है, आउटपुट बेस पे नहीं निकालना प्रेफर करते, हम हमेशा इनपुट बेस पे ही चलते हैं। बाकी ये सब कुछ एग्जैक्टली मटेरियल वाला था। इसके बाद आप आए थे, इसके बाद आप आए थे ओवरहेड्स पे। मैंने आपको बताया था ओवरहेड्स के अंदर, ओवरहेड्स के अंदर हम लोग पहले ट्रेडिशनल ओवरहेड्स कर रहे थे। ट्रेडिशनल ओवरहेड्स के अंदर हम क्या करते थे? ट्रेडिशनल ओवरहेड्स के अंदर हमने समझा था, देखिए दो तरीके से क्लासिफिकेशन था, वेरिएबल और फिक्स। टू टाइप्स का क्लासिफिकेशन था, वेरिएबल और फिक्स। हम लोग कहते थे एक्चुअल आवर्स पेड को हम लेके ही नहीं चलते थे।
ना आइडल टाइम को लेके चलते थे, हम सिर्फ आवर्स वर्क को लेके चलते थे। ऐसा क्यों करते थे कि आवर्स वर्क को लेके चल रहे थे ओवरहेड एनालिसिस के लिए? हम कहते थे जितनी देर वर्क हुआ उसी हिसाब से हम मान के चलते थे कॉस्ट की एलोकेशन है। जैसे आपने जितनी देर वर्क किया, एक्चुअल में वर्क किया, उतनी देर आपने पंखा चलाया फैक्ट्री के अंदर, उतनी देर आपने इनडायरेक्ट मटेरियल लगाया, इनडायरेक्ट लेबर लगाई, तो आप कहते हैं कि यार हमारी उसी टाइम पे, यहाँ तक फिक्स कॉस्ट भी उसी पे अपोर्शन कर रहे होते थे। तो याद ये रखना है कि जितनी जितनी देर काम हुआ उसके हिसाब से ही हमें फिक्स कॉस्ट अपोर्शन करनी है, उसी के हिसाब से वेरिएबल कॉस्ट लेके चलनी है। इन सिंपल टर्म्स हम लोग ओवरहेड के अंदर आवर्स पेड को नहीं लेके चलते, हमेशा आवर्स वर्क को लेके चलते हैं, मतलब रिसोर्सेज कितने यूटिलाइज हो रहे हैं उसको लेके चलते हैं, ना कि रिसोर्सेज के लिए कितने के लिए पेमेंट की। ठीक है, इवन जब हम एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग करेंगे तो रिसोर्सेज अगर पेड कुछ आ जाए और यूटिलाइज कुछ आ जाए तो यूटिलाइज लेके चलेंगे, पेड नहीं। अब आपने कहा कि इसको टू पार्ट्स में क्लासीफाई करते थे, वेरिएबल ओवरहेड के वेरिएंसेस और फिक्स ओवरहेड के variances. Variable overhead cost variance या टोटल ओवरहेड वेरिएंस कहा जाता था यहाँ पे, वो क्या होता था, standard cost for actual output minus actual cost. Standard cost for actual output निकालने के लिए हम लोग क्या करते थे, आपको भी याद होगा, मैंने आपको कई बार बताया है, standard cost for actual output कई तरीके से निकाली जा सकती है। फर्स्ट वे तो है actual output into standard cost per unit. First way simple है, actual output into standard cost per unit. Second way क्या है, जैसे यहाँ पे रिसोर्स जो है, जो भी आपका है वो आवर्स है, तो आप कहते हैं standard hours for actual output. Word ध्यान से सुनिएगा, standard hours for actual output into standard variable overhead per hour, standard hours for actual output into standard variable overhead per hour. तो आपने कहा सिर्फ ये वेरिएबल ओवरहेड है, मैंने कहा नहीं, मटेरियल में भी अगर स्टैंडर्ड मटेरियल कॉस्ट निकालनी है तो आपके पास टू वेज हैं। First actual output into standard cost per unit. Second way क्या है, आपने कहा सेकंड वे जो है वो है standard quantity for actual output into standard rate per KG वगैरह। तो आपने कहा अच्छा, तो दो, हर जगह आप चाहें तो रिसोर्स बेस पे इंडिविजुअली भी ले सकते हैं, या फिर आप कह सकते हैं कैसे, जैसे यहाँ पे, ठीक है, आपने कहा कि सर हम, हमें मालूम है these both the things are same, standard hours for actual output and standard variable overhead per hour, या फिर actual output into standard variable overhead per unit, one and the same thing. इसको टू पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, इसमें आइडल टाइम नहीं होता, इसमें एक्चुअल आवर्स पेड नहीं होते, तो हम किस पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, एक वेरिएबल ओवरहेड, एक्सपेंस वेरिएंस और एफिशिएंसी वेरिएंस। सेम फॉर्मूलाज हैं, लेबर बेस पे सेम मीनिंग है, सब कुछ सेम है। लेबर वाला कि यहाँ पे ज्यादा लग रहे हैं क्योंकि आवर्स ज्यादा लग गए या रेट ज्यादा पे कर दी, एग्जैक्टली सेम है, standard hours minus actual hours into standard.
हमने पूरे पूरे Standard Costing के अंदर फॉर्मूलाज इस तरीके से लिए हुए हैं कि जब भी पॉजिटिव फिगर आती है, except in case of labour idle time variance, जब भी पॉजिटिव फिगर आती है तो आपने क्या देखा, एक आउटपुट बेस भी है शायद, नहीं आउटपुट बेस नहीं, except in case of idle time variance, जब भी पॉजिटिव फिगर आती है हम उसको फेवरेबल वेरिएंस लेते हैं और जब भी नेगेटिव फिगर आती है हम उसको एडवर्स वेरिएंस लेते हैं, ताकि माइंड एकदम क्लियर रहे, है ना। अच्छा, इसके अंदर आपने कहा अलग फॉर्मूलाज भी हो सकते हैं, ये नहीं है जरूरी कि सेम ही हो। सेल्स के अंदर टिपिकली हमारे फॉर्मूलाज कैसे कैसे होते हैं, एक्चुअल माइनस बजटेड, और कॉस्ट के अंदर क्या होते हैं, स्टैंडर्ड माइनस एक्चुअल, टिपिकली ये होता है, नॉट ऑलवेज। आपने कहा ठीक है, तो आपने एक्सपेंस वेरिएंस और एफिशिएंसी वेरिएंस दोनों बिल्कुल सेम है लेबर वाले। लास्ट पे हम आए थे इसके अंदर जो ओवरहेड के अंदर वेरिएंसेस थे लास्ट जो हमने यहाँ तक पढ़े थे, आपने कहा कि सर वो थे फिक्स ओवरहेड। आपने कहा फिक्स ओवरहेड के अंदर याद रखिएगा, याद रखिएगा पहले इसका फॉर्मेट याद करते हैं कि किस तरीके से वेरिएंसेस निकालते थे, फिर हम इसके मीनिंग्स पे रिकॉल करेंगे, ठीक है, मीनिंग को भी रिकॉल करेंगे, पहले इसके फॉर्मेट को रिकॉल कर लेते हैं। Total overhead variance two parts में डिवाइड होता था, volume variance, total overhead cost मतलब कॉस्ट वेरिएंस होता था, वॉल्यूम वेरिएंस और एक्सपेंस वेरिएंस या budget variance. Volume variance further two parts में डिवाइड होता था, कौन कौन से, आपने कहा expense efficiency variance and capacity variance. Efficiency variance याद रखिए, अगर कुछ भी हो एफिशिएंसी वेरिएंस में कोई इंपैक्ट नहीं आता, लेकिन कैपेसिटी वेरिएंस अगर कैलेंडर वेरिएंस होता है तो डिफरेंट तरीके से निकालते हैं, एक्चुअल डेज पे निकालते हैं। उसको हम यहाँ पे समझने के लिए हम लोग रिवाइज कैपेसिटी वेरिएंस बोल देते हैं, अदरवाइज आप उसको आप क्या बोल सकते हैं, आप उसको कैपेसिटी वेरिएंस ही बोलेंगे। लिखने के लिए फॉर्मूला हम रिवाइज कैपेसिटी बोल देते हैं, आपने उसको बैलेंस कैपेसिटी भी बोल सकते हैं, रिवाइज कैपेसिटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब आपने कहा कि सर फॉर्मूला कैसे थे, मैंने आपको बड़ा सिंपल याद कराया था, output hours days budgeted fix overhead actual fix overhead. Output का मतलब actual output in terms of standard hours, hours मतलब एक्चुअल आवर्स, और थर्ड डेज मतलब actual days in terms of standard hours. तो फर्स्ट हो गया standard hours for actual output, second हो गया एक्चुअल आवर्स, थर्ड हो गया standard hours for actual days. इन तीनों को आप मल्टीप्लाई किससे करेंगे, standard fix overhead per hour से। आपने इन तीनों को किससे मल्टीप्लाई करना है, standard fix overhead per hour. Fourth क्या है, बजटेड फिक्स ओवरहेड, फिफ्थ क्या है, एक्चुअल फिक्स ओवरहेड। अब इससे फॉर्मूलाज बनाते हैं, कैसे फॉर्मूलाज है। सबसे पहला फॉर्मूला, सबसे बड़ा वेरिएंस वन माइनस फाइव कर देंगे। वन क्या था, आपने कहा sir standard hours for actual output into standard fix overhead per hour, जिसे हम एब्जॉर्ब फिक्स ओवरहेड भी कहते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, एब्जॉर्ब फिक्स ओवरहेड भी बोलते हैं। उसमें से आपने माइनस किया क्या, आपने कहा actual fix overhead one minus five, तो आपने कहा ठीक है इसको हम बोलते हैं टोटल, इसके अंदर सारे कवर्ड है। सेकंड आपने कहा कि सर इसके बाद देखिए, इसके बाद आपने क्या कहा, आपने कहा कि सर आप अब वन माइनस फोर और फोर माइनस फाइव में क्लासीफाई कर रहे हैं। एक्चुअली वॉल्यूम वेरिएंस बड़ा क्यों लिया, वन माइनस फोर वॉल्यूम वेरिएंस ले रहे हैं क्योंकि उसके सब पार्ट्स होने वाले हैं। फोर माइनस फाइव क्यों लिया, क्योंकि एक्सपेंस वेरिएंस के कोई सब पार्ट्स नहीं है, इसलिए इसको फोर माइनस फाइव ले लिया। वॉल्यूम वेरिएंस के आपने कहा टू पार्ट्स होते हैं प्राइमरीली, एफिशिएंसी वेरिएंस और कैपेसिटी वेरिएंस। एफिशिएंसी वेरिएंस के कोई सब पार्ट नहीं है, इसलिए इसे वन माइनस टू ले लेंगे छोटा सा। लेकिन कैपेसिटी वेरिएंस के सब पार्ट्स आते हैं, इसलिए हम टू माइनस फोर लेते हैं, टू माइनस फोर। तो आपने कहा टू क्या है, मैंने कहा टू कुछ भी नहीं। टू माइनस फोर क्यों लिया आपने? अच्छा, टू माइनस फोर के बाद आपने कहा कि सर एक पार्ट सब पार्ट और बना देते हैं। अगर कैलेंडर वेरिएंस निकल रहा होता तो टू माइनस थ्री को लेते हैं कैपेसिटी वेरिएंस, उसको लिखते हैं हम रिवाइज कैपेसिटी वेरिएंस है, ठीक है। लेकिन जब पेपर में फाइनल सॉल्व करके लिखेंगे उसको कैपेसिटी वेरिएंस बोलते हैं, हम रिवाइज कैपेसिटी है, लिखेंगे उसको कैपेसिटी वेरिएंस। तो आपने कहा ठीक है सर, ये अच्छे से क्लियर हो गया हमें, वेरिएंस के फॉर्मुलाज इसी से बनेंगे सब, बहुत इजीली हम सब बना सकते हैं इसके फॉर्मुलाज। मतलब इसमें ऐसा कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं, इसमें ऐसी कोई रॉकेट साइंस है ही नहीं फॉर्मूला बनाने में। लेकिन मीनिंग रिकॉल कर लेते हैं। आपने कहा कि सर फिक्स ओवरहेड वेरिएंसेस के मीनिंग रिकॉल कर लेते हैं। मैंने कहा कैसे है मीनिंग? मैंने कहा देखो मीनिंग क्या है, पहले हम आते हैं वॉल्यूम वेरिएंस वगैरह पे। दो अप्रोचेस हैं, there were two approaches. First one was absorption approach, second one was marginal approach. Absorption approach में आप क्या कर रहे होते थे, आप कहते थे कि देखिए आप पहले मार्जिनल अप्रोच, मार्जिनल अप्रोच में हम कहते थे कि हमने बजटिंग चैप्टर पढ़ा है इंटरमीडिएट में, हमने सीखा था कि यार बजट फ्लेक्सिबल हो या ओरिजिनल, फिक्स कॉस्ट मेरी सेम रहती है, इट डजंट चेंज। तो आपने कहा फिक्स कॉस्ट हमारी सेम रहती है, लेकिन जब हमने हम एब्जॉर्प्शन अप्रोच पे आए थे तो हमारा मीनिंग एब्जॉर्प्शन का मतलब ये था कि जब हम आउटपुट चेंज कर रहे हैं, आउटपुट हमने सोचा था टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड के नाइन थाउजेंड प्रोड्यूस हुआ, तो आपने कितना एब्जॉर्ब किया यूनिट्स को, यूनिट्स पे ओवर फिक्स ओवरहेड को कितना एब्जॉर्ब किया। तो आपने कहा अच्छा, तो जब आपका आउटपुट ही बदल गया तो फिक्स ओवरहेड आपका बदल गया। तो आप कहते थे कि सर फिक्स ओवरहेड हमने फिफ्टी, जैसे यहाँ पे टेन थाउजेंड यूनिट्स के लिए फिफ्टी थाउजेंड कॉस्ट है बजटेड की थी हमने, ठीक है। अब, अब अगर आपने एक्चुअल में फिफ्टी, एक्चुअल में इलेवन थाउजेंड यूनिट्स प्रोड्यूस किए तो आप कहेंगे कि सर हमने कितने एब्जॉर्ब कर लिए, हमने फिफ्टी फाइव थाउजेंड यूनिट्स, हमने फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज एब्जॉर्ब कर लिए। अब हुआ क्या, हुआ ये, इसकी वजह से इंपैक्ट आने शुरू हुए। यहाँ पे सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस अगर मार्जिनल कॉस्टिंग में अगर आप निकालेंगे, जो स्क्रीन पे आपको दिख रही है मार्जिनल कॉस्टिंग, यहाँ पे आपको दिखेगा ट्वेंटी थाउजेंड का फेवरेबल, ट्वेंटी थाउजेंड का सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस दिखेगा। लेकिन जब हम एब्जॉर्प्शन अप्रोच पे आएंगे, क्योंकि फिक्स ओवरहेड जो है मेरी फिफ्टी से बढ़कर फिफ्टी फाइव हो गई, रिवाइज फ्लेक्सिबल बजट में फिफ्टी से बढ़कर कितनी हो गई, सॉरी।
55 हो गई। मेरे को जो सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस है, सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस कितना दिख रहा है अगर आप ध्यान से देखिए, it is now 15,000 not 20,000, it is now 15,000 not 20,000। आपने कहा बिल्कुल सही बात है सर, अब मेरे को ये 15,000 दिख रहा है क्योंकि 5,000 मैंने ओवर एब्जॉर्ब कर लिया है ना, 1,000 ज्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस किए तो 5,000 ओवर एब्जॉर्ब कर लिया। अब इसके चक्कर में देखिए मेरा, मेरा फिक्स ओवरहेड का एक्सपेंस वेरिएंस कितना था, 4,000। मेरा फिक्स ओवरहेड का वेरिएंस जो आना चाहिए, जो कि आना चाहिए वो आना चाहिए था 4,000। मार्जिनल में हमने देखा टोटल फिक्स ओवरहेड वेरिएंस और फिक्स ओवरहेड एक्सपेंस वेरिएंस कितना था, 4,000, क्योंकि और कोई वेरिएंस है ही नहीं। लेकिन यहां पे हमारा 9,000 दिख रहा है, 55 और 46 के बीच के डिफरेंस हमारा 9,000 दिख रहा है। क्यों 9,000 दिख रहा है? 5,000 मैंने ओवर एब्जॉर्ब कर लिया था, जिसकी वजह से सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस मेरा 5,000 कमाया था। तो मैंने क्या कहा, 5,000 ओवर एब्जॉर्ब करने की वजह से मुझे यहां पे फिक्स ओवरहेड में 5,000 का फायदा ज्यादा दिख रहा है, मतलब 4,000 की जगह मुझे 9,000 का बेनिफिट दिख रहा है, 4,000 की जगह मुझे 9,000 का बेनिफिट दिख रहा है। तो आपने कहा अच्छा ये 5,000 का बेनिफिट एक्स्ट्रा क्यों दिख रहा है, क्योंकि मेरा वॉल्यूम के वजह से मैंने ओवर एब्जॉर्ब कर लिया था, तो जिसकी वजह से सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस मेरा 5000 से कम था। तो आपने कहा ये नेट इंपैक्ट तो सेम हो गया, कैसे? यहाँ पे हमने 5000 दिखा दिया वॉल्यूम वेरिएंस के नाम से ही, तो आपने इसका नाम दे दिया fix overhead volume variance. Over absorption जब भी होगा उसकी वजह से क्या आएगा, आपने कहा जब भी ओवर एब्जॉर्प्शन होगा उसकी वजह से मेरे पास ओवर एब्जॉर्प्शन की वजह से आपने कहा मेरे पास हमेशा आएगा, क्या आएगा, fix overhead volume variance favourable, और अंडर एब्जॉर्प्शन से आएगा एडवर्स। इसके बाद आए हम एफिशिएंसी वेरिएंस और कैपेसिटी वेरिएंस पे। एफिशिएंसी वेरिएंस का मीनिंग था, एफिशिएंसी वेरिएंस का मीनिंग था, आपने कहा क्या मीनिंग था एफिशिएंसी वेरिएंस का? मैंने आपको बताया था कि कितने आवर्स लगने चाहिए और कितने आवर्स आपके लगे, और कैपेसिटी वेरिएंस का मीनिंग था कि कितने आपके पास बजटेड आवर्स थे और कितने हकीकत में आपने आवर्स यूज किए। जैसे इस क्वेश्चन में आपके पास 40,000 आवर्स थे लेकिन आपने 25,200 आवर्स यूज किए, दैट मीन्स आपने अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ कैपेसिटी की है, उसको आप कैपेसिटी वेरिएंस कह रहे हैं। और 25,200 आवर्स में जितना आउटपुट प्रोड्यूस किया वो आउटपुट एक्चुअल में 20,000 आवर्स के लायक था, उसको आपने एफिशिएंसी वेरिएंस बोल दिया। सिंपल है, उसको आपने क्या बोल दिया, आपने बोल दिया एफिशिएंसी वेरिएंस। तो आपने कहा एफिशिएंसी वेरिएंस और कैपेसिटी वेरिएंस मेरे को एकदम क्लियर हो गया। कई बार क्या होता है, सिचुएशन ऐसी होती है, स्ट्राइक हो जाती है, किसी मंथ में हॉलीडे ज्यादा आ जाती है, संडे ज्यादा आ जाता है, उस सिचुएशन में डेज जो वर्किंग डेज हैं वो कम हो जाते हैं, ठीक है।
उस सिचुएशन में मेरे वर्किंग डेज जो होते हैं वो क्या होते हैं, कम हो जाते हैं। उसकी वजह से, उसकी वजह से मैं क्या निकालता हूं, मैं कैपेसिटी वेरिएंस दोबारा निकालता हूं। मैं उस ओरिजिनल कैपेसिटी वेरिएंस को ना निकाल के मैं क्या कहता हूं, यहाँ पे रिवाइज कैपेसिटी वेरिएंस निकालूंगा। मतलब इसको किस बेस पे निकालूंगा, एक्चुअल डेज पे ही निकालूंगा, बाकी सब कुछ तो सेम है, बस यहाँ पे डेज बजटेड के अंदर डेज कौन से लेंगे हम, यहाँ पे एक्चुअल डेज ले लेंगे, क्योंकि मेरे पास डेज की प्रॉब्लम क्यों आ गई, आपने कहा डेज की प्रॉब्लम इसीलिए आ गई क्योंकि मेरे पास डेज थे ही नहीं इस मंथ में। मैंने तो बजट बनाया था ईयर के बेस पे, divide by 300 days divide by आपने कहा 12, तो मेरे पास 25 डेज पर मंथ आ गए थे। जरूरी थोड़ी हर मंथ में उतने डेज हो। तो आपने कहा कि सर इसलिए हम रिवाइज कैपेसिटी वेरिएंस निकालते हैं, ठीक है, जिसको हम कैपेसिटी वेरिएंस लिखते हैं। रिवाइज वहां पे ओरिजिनल कैपेसिटी वेरिएंस नहीं निकालेंगे। इसमें क्या होगा देखिए, याद रखिए, जब भी हम कैलेंडर वेरिएंस निकाल रहे होंगे तो वॉल्यूम वेरिएंस क्या होगा, रिकंसिलिएशन अगर देखें efficiency variance plus calendar variance plus capacity variance, actual में रिवाइज कैपेसिटी वेरिएंस है, ठीक है। इसके बाद हम आ गए थे, इसके बाद हम आ गए थे रिकंसिलिएशन पे, जिसे ऑपरेटिंग स्टेटमेंट भी बोलते हैं। बहुत आसान कॉन्सेप्ट था, इसी के लिए तो यार तो हम शुरू से तैयारी कर रहे थे। ऑपरेटिंग स्टेटमेंट कहता है, देखिए बजटेड प्रॉफिट और एक्चुअल प्रॉफिट में जो डिफरेंस है वो रीजंस हमें पहले ही पता है, sales margin, volume variance, sales price variance and cost variance, ये डिफरेंस हमें पहले ही पता है, उसको बस दिखाना है आपको, बस उसको दिखाना है फेवरेबल एडवर्स वेरिएंस ले लेके। अगर वो आपको कहता है स्पेशली स्टैंडर्ड मार्जिन दिखाओ, स्टैंडर्ड प्रॉफिट दिखाओ, तो स्टैंडर्ड प्रॉफिट दिखा देंगे। अगर कहता है एक्चुअल मार्जिन दिखाइए तो एक्चुअल मार्जिन दिखा देंगे, अदरवाइज दिखाने की कोई जरूरत नहीं। आपको शुरुआत करना है बजट प्रॉफिट से, फिर आना है आपने एडजस्ट करते हुए वेरिएंस सेल्स के प्राइस वेरिएंस और वॉल्यूम वेरिएंस को एडजस्ट करने के अंदर बाद आप आएंगे एक्चुअल मार्जिन पे आ जाएंगे। अगर सेल्स वॉल्यूम वेरिएंस की जगह मान के चलिए डिटेल वेरिएंस निकल सकते हैं तो आप डिटेल निकाल देंगे, कोई ऐसा जरूरी नहीं है। मतलब अगर मान के चलिए क्वांटिटी वेरिएंस और मिक्स वेरिएंस निकल रहा है तो आप क्वांटिटी वेरिएंस और मिक्स वेरिएंस दिखाइए। वाई टू शो, आपने कहा why to show volume variance, ठीक है, डिटेल जितना जा सकते हैं उतना डिटेल जाते हैं फिर, लेकिन क्वांटिटी वेरिएंस और मिक्स वेरिएंस निकाल दिया तो वॉल्यूम वेरिएंस निकाल के दिखाने की जरूरत ही नहीं है। Why to show volume variance if quantity variance and mix variance has been asked, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर बड़ा ध्यान देना, सबसे बड़ा ऐसे ही ऐसे ही आखिर में कॉस्ट वेरिएंस एडजस्ट कर देते हैं। कॉस्ट वेरिएंस में भी अगर मान के चलिए यूसेज वेरिएंस है, यूसेज वेरिएंस ना दिखा के आप मिक्स वेरिएंस और यील्ड वेरिएंस दिखाइए। Why to show usage variance, fix overhead volume variance मत दिखाइए, उसकी जगह आप क्या दिखाएंगे, वॉल्यूम वेरिएंस की जगह एफिशिएंसी, कैपेसिटी और कैलेंडर दिखाएंगे, है ना। आपने कहा ठीक है सर। अब अब क्या होता है, कई बार जब हम यहाँ पे ही मार्जिनल अप्रोच ले रहे होते हैं तो डिफरेंस एक आ जाता है। डिफरेंस क्या होता है, सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस जो है, देखिए ध्यान देना, यहाँ पे मार्जिनल अप्रोच का जो सेल्स मार्जिन वॉल्यूम वेरिएंस है वो किसका समेशन होगा, अगर आप ध्यान दें, sales margin volume variance plus fix overhead volume variance of of absorption approach. बाकी कोई अंतर नहीं होता अगर आप रिकंसिलिएशन बनाते हैं, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है, बस आपका, आपका सेल्स मार्जिन, क्योंकि वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया था। अच्छा, सेकेंडली हमें मालूम है फॉर्मूलाज जो लगा रहे हैं हम कैसे लगाते हैं, कंट्रीब्यूशन बेस पे फॉर्मूला लगाते हैं, ना कि <clears throat> टोटल प्रॉफिट बेस पे। मतलब स्टैंडर्ड प्रॉफिट पर यूनिट ना लेके स्टैंडर्ड कंट्रीब्यूशन पर यूनिट लेके चलते हैं, ऐसे ही एक्चुअल में, ठीक है। इसके ऊपर फिर हमने प्रैक्टिस की थी। बताइए अगर किसी को ऑपरेटिंग प्रॉफिट स्टेटमेंट मतलब रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट तक कोई भी डाउट हो तो, कोई भी अगर वन परसेंट भी अगर किसी को डाउट हो, ही और शी may ask the same. Clear है? चलो मान के चल रहा हूं कोई डाउट नहीं है।